Everyone. Hello everyone, welcome to Let's Discover It. This is Arya and today we will discuss about chapter 5 coal and petroleum. Okay okay, तो चैप्टर फोर का सारा चीज़ कंप्लीट हो चुका है जाके आप देख सकते हो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। वी यूज़ तो आज हम लोग इसको देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन वीडियो है ये। We use various materials for our basic needs हम लोग बहुत सारे मटेरियल को यूज़ करते हैं अपनी बेसिक नीड को मिटाने के लिए और अपने बेसिक नीड में बहुत सारी चीज़ों को यूज़ करते हैं। Some of them are found in nature and some have been made by human effort वो हमारे लिए क्या है? रिसोर्स है जिसे हम यूज़ करते हैं। कुछ हमारे लिए मैनमेड होती है, यानी वो नेचुरली अवेलेबल नहीं, उन्हें मैन बनाते हैं और कुछ नेचर से हमें मिलता है। ठीक है? यहाँ पे एक्टिविटी है आपको नेचुरल और मैनमेड को आपको क्लासीफाई करना है, ये आपको खुद कर लेना है, बच्चों वाली चीज़ है। डज दिस यहाँ इस लिस्ट जो आप लोगों ने ऊपर प्रिपेयर किया एक्टिविटी 5.1 में या 5.1 में तो क्या उसमें एयर वाटर सॉइल और मिनरल्स इंक्लूड किया था? Since all these are obtained from nature ये सारी चीज़ें हमें नेचर से ऑब्टेन्ड होती है। दे आर नेचुरल रिसोर्सेज ये क्या है? ये क्या है हमारे लिए? ये हमारे नेचुरल रिसोर्सेस हैं। ये बहुत ही आपको इंपॉर्टेंट है जानने के लिए क्या है ये नेचुरल रिसोर्सेस है। Since all these are obtained from nature they are called natural resources ये सब जो है नेचर से ऑब्टेन्ड होती हैं, इसलिए हम इसे नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। Can we use all our natural resources forever देखिए पूछो का क्वेश्चन है, ठीक है, कि क्या हम जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हम यूज़ करते हैं अपने डेली लाइफ में, क्या हम उसे हमेशा के लिए यूज़ कर सकते हैं? मैं आपको फिर से रिपीट कर दूँ, हमारी बेसिक नीड को बेसिक नीड को पूरा करता है रिसोर्सेज जो ह्यूमन मैनमेड होता है और नेचुरल होता है। नेचुरल को हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं, मैनमेड को मैनमेड रिसोर्सेज कहते हैं। इनमें से अब हम यहाँ पे क्वेश्चन है, क्या हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज को हमेशा के लिए यूज़ कर सकते हैं? Can air water and soil be exhausted by human activities क्या हवा, पानी और मिट्टी है, अगर ह्यूमन उसे ज़्यादा यूज़ करेगा तो क्या वो एक दिन ख़त्म हो जाएंगे? ऐसा है या नहीं? You have already studied about water in class seven. हम लोगों ने क्लास सेवन में वाटर के बारे में पढ़ा है। Is water a limit resource? Yes, water is a limit resource because water दिनों दिन बहुत ही कम हो रहा है। वाटर हमारे अर्थ में बहुत है, लेकिन उसमें से कुछ पार्ट हमारा ओशियन में आ जाता है, कुछ हमारा अंडरग्राउंड वाटर आता है, कुछ लेक आ जाता है, तो ऐसे करके हमारा है। और कुछ ओनली वो कुछ यानी वन परसेंट ऑफ वाटर ही हमारा उसमें से यूज़ करने लायक है, बाकी तो साल्टी है क्योंकि हमारा ocean, Pacific Ocean, Arabian Ocean कितना बड़ा है, इसलिए। Is the light of the availability of what various resources in nature, natural resources can be classified classified into two kinds.
या तो क्या हुआ, हम लोग जो नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं ना, इसे हम लोग दो यानी ब्रॉडली हम लोग बहुत अच्छे सोच से दो तरह के क्लासीफाई करते हैं। एक हो जाता है हमारा इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज, एक हो जाता है एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। Inexhaustible natural resources are those resources are present in unlimited quantity in nature and not likely to be exhausted by human activities. Example are sunlight and air. Inexhaustible resources हम उसे कहते हैं जो अनलिमिटेड क्वांटिटी में हमारे नेचर में प्रेजेंट है और ह्यूमन एक्टिविटी यानी ह्यूमन उसे कितना भी यूज़ कर ले तो वो एग्जॉस्ट नहीं होते, यानी वो ख़त्म नहीं होते, उसे हम इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। Exhaustible natural resources are those amount of these resources in nature is limited, they can be exhausted by human activities. Okay, exhaustible natural resources हम उसे कहते हैं जो ह्यूमन एक्टिविटीज एग्जॉस्ट हो जाएंगे, यानी वो एक दिन खत्म हो जाएंगे। Okay, example of these resources are forest, wild life, minerals, coal, petroleum, natural gas etcetera. Natural gas, wild life, mineral, coal, petroleum, ये सब एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज है। ये एक दिन ह्यूमन की एक्टिविटी से काम होते होते क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये क्या है, एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज है। देखिए अब यहाँ पे जो एक्टिविटी है ना, ये क्या क-, आपको खुद से ही करना है। इसमें बस आपको इतना समझाया जा रहा है कि जो हम रिसोर्सेस हैं हमारे पास, यहाँ पे आपको टॉफ़ी, पॉपकॉर्न वगैरह लेके समझाया गया। ये जो रिसोर्सेस हैं इन्हें हम जितना ज़्यादा यूज़ करते जा रहे हैं, जितनी लापरवाही से, ये दिनों दिन एग्जॉस्ट होते जा रहे हैं, इनकी लिमिटेड उतनी ही कम होते जा रही है। ओके, चलिए यहाँ पे वही है कि आप अब देखोगे कि यहाँ हम लोगों ने बच्चों को तीन जनरेशन में बांटा था इस एक्टिविटी में। ऊपर आपको खुद से ही पढ़ना है, नहीं तो आप एल्डर से भी पढ़ लीजिएगा, इसलिए मैं अभी मेन मेन पॉइंट को कवर कर रही हूँ। तो वही है यहाँ पे क्या है, सॉरी, या यहाँ पे वही चीज़ आपको सिखाया जाएगा। यहाँ पे जो तीन जनरेशन है, पहला जनरेशन ने बहुत ही लिमिट क्वांटिटी से रिसोर्सेज को यूज़ किया, ठीक है। सेकंड ने तीसरे, अब सेकंड जनरेशन के जो बच्चे थे उन्होंने अच्छे से यूज नहीं किया और तीसरे जनरेशन के लिए अच्छे मीन्स एक तरह से आप बोल सकते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की सोच नहीं रखी, तो जो थर्ड जनरेशन के बच्चे थे उन्हें बहुत ही रिसोर्सेज क्या हो गया, कम हो गया। और वो धीरे धीरे ये भी कम यूज़ किए, फिर कम होते होते ये रिसोर्सेज को बनने में बहुत ही ज़्यादा दिन लग जाता है, तो ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा एक दिन, ठीक है। या यहाँ से मेन पॉइंट है, हम इस चैप्टर में सीखेंगे कि सम एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में। जो मेन मेन हम सीखेंगे वो है coal, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। ये तीन हमारा मेन आप बोल सकते हो एक तरह से हमारी नज़र इन तीनों पे रहेगी कि यही दोनों इस, यही तीनों हमारे जासूस हैं इस चैप्टर के, कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। ये कैसे बनते हैं, इनका परिवार क्या है, इनके मीन्स डाउटर, सन, सारी चीज़ें हम अभी यहाँ सीखेंगे। These were formed from the dead remain of living organism fossils. ये जो कोल होते हैं या पेट्रोलियम या नेचुरल गैस, ये तीन जो एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्स के, के बारे में हम सीखेंगे यहाँ पे, ये क्या होते हैं, ये फॉर्म होते हैं डेड ऑर्गेनिज्म से, <clears throat> जिसे हम फॉसिल कहते हैं। So they all are known as fossil fuel, इसे हम लोग फॉसिल फ्यूल बोलते हैं। देखिए, कोई अगर डेड ऑर्गेनिज्म डेथ किया, उसके ऊपर लेयर लगी मिट्टी की, और लेयर और लेयर, जैसे जैसे लेयर यहाँ पे आती गई इस पे उतना ही कॉम्प्रेस हुआ, और ये जितना ज़्यादा कॉम्प्रेस हुआ ये स्लोली कन्वर्टेड हो गया कोल में, पेट्रोलियम में या फिर नेचुरल गैस में। ओके, चलिए हो गया। अब हम अगले वीडियो में देखेंगे कोल को और इसके स्टोरी को अच्छे तरीके से कवर करेंगे। मुझे अंदर से तो सेटिस्फैक्शन है एक तरह से कि कोल और पेट्रोलियम का इंट्रोडक्शन आप लोगों ने अच्छे तरीके से समझा होगा। अब अगले वीडियो में कोल देखते हैं कि कोल क्या है। ओके, तो from this side Arya, thank you.